E-Education ई-शिक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्राय आपने देखा होगा कि जो बोर्ड परीक्षाएं होती हैं उसमें जो अर्थशास्त्र विषय होता है उसमें जो संख्यात्मक प्रश्न आते हैं उन्हें करने में विद्यार्थियों को बहुत कठिनाइयों का अनुभव होता है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमने यहाँ वीडियो तैयार किया है, जिसमें आज हम सीखेंगे कि कुल आगम, औसत आगम तथा सीमांत आगम से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल किया जाए। जब ये प्रश्न अलग अलग रूप में पूछा जाता है तो विद्यार्थियों को इसे हल करने में कठिनाइयों का अनुभव होता है। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कुल, औसत तथा सीमांत आगम के प्रश्नों को कैसे हम आसान तरीके से हल कर सकें। इसके साथ साथ अर्थशास्त्र के अन्य संबोधों या अन्य अध्यायों से जो संख्यात्मक या न्यूमेरिकल प्रश्न आते हैं उन्हें कैसे हल करना है, इसकी जानकारी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे रखी है। आप वहां पर जाकर ये जानकारी को देख सकते हो, उस लिंक पे जा सकते हो। तो आओ चले सीखें कि कैसे हम संख्यात्मक प्रश्नों को आसानी से हल करें।
तो इन प्रश्नों को हल करने के लिए हमें सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि कुल आगम जिसको TR बोलते हैं, टोटल रेवेन्यू क्या होता है। उसके बाद औसत आगम एवरेज रेवेन्यू क्या होता है तथा सीमांत आगम जिसको मार्जिनल रेवेन्यू कहते हैं वो क्या होता है। जब तक आपको इनके बारे में पता नहीं होगा ठीक से तो आप आगे के न्यूमेरिकल या संख्यात्मक प्रश्नों को हल ठीक प्रकार से नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम कुल आगम के बारे में जानते हैं। तो कुल आगम वस्तु की एक निश्चित मात्रा को बेचकर किसी विक्रेता को जो कुल आय प्राप्त होती है उसे कुल आगम कहते हैं। प्रत्येक विक्रेता का जो उद्देश्य होता है वो अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना होता है और यह लाभ उसे तब अधिक प्राप्त होगा जब उसकी लागत कम होगी। तो एक उदाहरण से हम इसको ठीक प्रकार से समझ लेते हैं कि कुल आगम आखिर है क्या। तो इसका जो सूत्र है वो आप यहाँ पे देख रहे हैं, कुल आय जिसको हम कुल आगम भी बोलते हैं, कुल आय भी हम इसको कह सकते हैं। तो कीमत गुणा वस्तु की विक्रय की गई इकाइयाँ। तो इसको एक उदाहरण यहाँ पे दे, देख लेते हैं। माना किसी विक्रेता ने अगर वस्तु की पांच इकाइयाँ उसने बेची है और प्रत्येक इकाई दस रुपये, अर्थात एक वस्तु की कीमत दस रुपये है, तो उसकी कुल आय कितनी होगी। तो इसको हम कैसे हल करेंगे।
तो कुल आय बराबर कीमत गुणा वस्तु की विक्रय की गई इकाइयाँ, ये सूत्र हम यहाँ पे लिखेंगे जो हमने यहाँ पे आपको बताया था। उसके बाद इसको कैलकुलेट करेंगे तो कुल आय दस रुपये प्रति इकाई, मतलब एक वस्तु दस रुपये की है तो पांच वस्तु उसने बेची तो उसको कुल आय कितनी होगी, पचास रुपये, दस गुणा पचास, तो उसे पचास रुपये की आय प्राप्त होगी। तो इसको हम कुल आगम कहते हैं। इसी प्रकार औसत आगम भी हम निकाल सकते हैं। तो कुल आगम को वस्तु की विक्रय की गई इकाइयों की संख्या से भाग देने से जो आय प्राप्त होती है उसे हम औसत आगम कहते हैं। अब इसका जो सूत्र है वो इस प्रकार है, औसत आगम कुल आय, जो उसको टोटल विक्रेता को जो आय होगी और जितनी वस्तु उसने बेची होगी उससे अगर उसको भाग कर देंगे तो औसत आगम हमारे को प्राप्त होगा। इसको एक उदाहरण से हम समझ सकते हैं। माना किसी वस्तु की पांच इकाई बेचने से विक्रेता को पच्चीस रुपये प्राप्त होते हैं, अर्थात पांच वस्तु उसने बेची और उसको पच्चीस रुपये प्राप्त हुए, तो उसकी औसत आय कैसे निकालेंगे? तो इसका हम सबसे पहले इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने यहाँ पे सूत्र लगाया। अब हम क्या करेंगे, औसत आय निकालेंगे। तो कुल आय उसको कितनी प्राप्त हुई थी, ये पच्चीस रुपये उसको प्राप्त हुए थे, हमने यहाँ पे लिख दिया पच्चीस रुपये। उसने कितनी इकाई बेची, उसने पांच इकाइयाँ बेची, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया पाँच। अब पाँच से पच्चीस को भाग करेंगे तो हमारे को जो औसत आय प्राप्त होगी वो होगी पाँच रुपये। तो आपने देखा कि औसत आय किस प्रकार निकाली जा सकती है। इसी प्रकार आती है सीमांत आय, जिसको सीमांत आगम भी बोलते हैं। किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के विक्रय से कुल आय में जो वृद्धि होती है वह सीमांत आय या सीमांत आगम उसको कहते हैं। तो इसका सूत्र है सीमांत आगम या सीमांत आय मार्जिनल रेवेन्यू बराबर total revenue and number of item minus total revenue number of item minus एक, जो एक अतिरिक्त इकाई जो बढ़ेगी। तो इसको आप उदाहरण से समझेंगे। यदि पांच वस्तुओं के विक्रय से पच्चीस रुपये प्राप्त होते हैं किसी विक्रेता को, और अगर पांच वस्तु की बजाय वो छह वस्तुओं को बेचता है तो उसको उनतीस रुपये प्राप्त होते हैं। तो मतलब पांच वस्तु से पच्चीस रुपये प्राप्त हो रहे हैं और छह वस्तु छह वस्तु अगर वो बेचता, मतलब एक अतिरिक्त वस्तु बेचता है तो उसको उनतीस रुपये प्राप्त होते हैं। तो हमें सीमांत आय या सीमांत आगम इसका कैसे निकालेंगे? तो इसी का हम पहले सबसे पहले सूत्र लिखेंगे सीमांत आय का। ये हमने सूत्र लिख दिया।
उसके बाद सीमांत आय, जो टोटल रेवेन्यू था उसको शुरुआत में पच्चीस रुपये प्राप्त हो रहे थे पांच वस्तुओं के, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। और टोटल रेवेन्यू बाद में एक अतिरिक्त वस्तु से उसे उनतीस रुपये प्राप्त हुए, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। तो इन दोनों का अंतर ही सीमांत आय कहलाएगा। तो ये हमने इसको घटाया तो आपने देखा कि हमें यहाँ पर सीमांत आय कितने प्राप्त हुए, चार रुपये प्राप्त हुए। तो हम यही कहेंगे कि इस प्रकार सीमांत आय कुल आय में परिवर्तन की दर को बताती है। तो आपने सीखा कि कुल आय या कुल आगम, औसत आय, औसत आगम और सीमांत आय या सीमांत आगम क्या है और उसका सूत्र क्या है, उसको हम कैसे आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले एक उदाहरण लेते हैं जो कि बोर्ड परीक्षाओं में इस तरह के संख्यात्मक प्रश्न आते हैं। जैसे कि निम्नलिखित तालिका में से औसत आगम या सीमांत आगम का आकलन कीजिए, अर्थात औसत आय या सीमांत आय निकालिए। तो यहाँ पे आपने देखा एक टेबल दिया हुआ है जिसमें यहाँ पे लिखा है उत्पादन की इकाइयाँ और दूसरे में लिखा है कुल आगम। अब इसको देखते हुए हमें एक टेबल बनाना है, तो हम सबसे पहले एक टेबल बनाएंगे। तो हमने ये एक टेबल बना दिया है। यहाँ पे हमने उत्पादन की इकाइयाँ यहाँ पे एक कॉलम बनाया, इसमें लिख दिया है। कुल आगम यहाँ पे हमने एक टेबल बनाया, इस पे लिख दिया है। फिर औसत, क्योंकि हमें औसत निकालना है, औसत आगम हमने एक टेबल बनाया है और सीमांत आगम निकालना है तो इसके लिए भी हमने एक यहाँ पे टेबल बना दिया। अर्थात हमें चार टेबल की आवश्यकता है, तो हमने चार टेबल इसमें बना दिए, चार कॉलम, एक टेबल के अंदर चार कॉलम हमने बना दिए। अब सबसे पहले उत्पादन की इकाइयाँ जो यहाँ पे दे रखा है एक दो तीन चार, ये हम यहाँ पे दर्शाएंगे। तो हमने इसको यहाँ पे दर्शा दिया। अब देख रहे हैं एक से लेके पाँच तक हमने उत्पादन की इकाइयाँ लिख दी हैं। इसके बाद आता है कि कुल आगम, कुल आगम बारह, बाईस, तीस, छत्तीस और चालीस है। इसको हम यहाँ ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे के क्रम में यहाँ पे इसको लिख देंगे। तो हमने यहाँ लिख दिया, देखो बारह, बाईस, तीस, छत्तीस और चालीस, ये हमने तैयार कर लिया। अब हमें निकालना है औसत आगम। तो औसत आगम का आपको पता है कि सूत्र जो मैंने अभी पूर्व में आपको बताया था वो क्या है, तो वो था आपका औसत आगम का सूत्र कुल आय बटे वस्तु की विक्रय की गई इकाइयाँ। तो इस सूत्र के आधार पर आप इन कॉलम्स के अंदर संख्या को लाएंगे। तो औसत आगम निकालने के लिए जो हमारी कुल आगम है या कुल आय है उसको उत्पादन की इकाइयों से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इसको इसको भाग कर देंगे, अर्थात डिवाइड कर देंगे। इससे हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है, इससे हम इसको डिवाइड करेंगे, इससे हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमें यहाँ संख्या प्राप्त होगी। तो पहला एक से हम बारह को अगर भाग करते हैं तो हमारे पास संख्या बारह ही आएगी। उसके बाद हम दो से अगर बाईस को भाग करते हैं संख्या से तो हमारे पास संख्या आएगी ग्यारह।
इस प्रकार तीन को हम तीस से भाग करते तो संख्या आएगी दस। चार को हम छत्तीस से भाग करेंगे तो हमारे पास संख्या आएगी नौ। इसी प्रकार पाँच से हम चालीस को भाग करेंगे तो हमारे पास संख्या आएगी आठ। तो आपने देखा कि औसत आगम हमने यहाँ पे निकाल दिया है। तो बारह, ग्यारह, दस, नौ और आठ, ये हमारा औसत आगम या औसत आय इस सूत्र के कारण हमें आसानी से प्राप्त हो गई है। अब हमें क्या निकालना है? सीमांत आगम निकालना है। अब हम सीमांत आगम निकालेंगे। तो इसका हमें सूत्र क्या है? इसका सूत्र है सीमांत आय का या सीमांत आगम का एम आर बराबर T R N minus T R N minus one. तो इसके आधार पर हमें ये सीमांत आगम निकालना है। तो पहली संख्या हमारी, और ये सीमांत आगम हम कुल आगम के आधार पर निकालेंगे, टोटल रेवेन्यू बोलते हैं। तो पहली हमारी संख्या बारह है तो बारह ही हमारी पहली संख्या आएगी। ये देखो, तो पहली संख्या हमारी बारह आएगी। दूसरी संख्या हमारी क्या आएगी? इस वाली संख्या को इस वाली संख्या से हम भाग करेंगे, भाग नहीं माइनस करेंगे, इसको घटाएंगे। तो क्या संख्या आनी चाहिए हमारे पास? दस। आपने देखा बाईस को बारह को हमने बाईस से घटाया तो हमारे पास संख्या आई दस। इसी प्रकार फिर इस बाईस को तीस से घटाएंगे तो हमारे पास क्या संख्या आएगी? आठ। और इस प्रकार छत्तीस को हम तीस से घटाएंगे तो हमारे पास क्या संख्या आएगी? छः। और इस चालीस को हम फिर इस छत्तीस से घटाएंगे तो हमारे पास संख्या आएगी चार। तो आपने देखा कि सीमांत आगम कुल आगम की जो संख्या होती है इसे क्रम वाइज नीचे से ऊपर को घटाया जाता है। ठीक है, इसको हम यहाँ से घटाएंगे या हम ऊपर से इधर को घटाएंगे तो आपकी संख्या ये यहाँ पर प्रदर्शित होगी। तो आपने देखा कि बहुत ही आसान तरीके से हम सीमांत आगम और औसत आगम इस टेबल के अनुसार आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम एक दूसरा उदाहरण ले लेते हैं। अब हम एक और उदाहरण ले लेते हैं जिसमें औसत आगम और सीमांत आगम को हमें निकालना है। तो यहाँ पे उत्पादन की इकाइयाँ दे रखी हैं और कुल आगम या कुल आय यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम पहले वही उत्पादन की इकाइयाँ यहाँ पे लिखेंगे जैसे हमने पहले लिखा था, और इस वाले कॉलम में हम कुल आय लिख देंगे जो हमने यहाँ से पूरी की पूरी यहाँ पे लिखी है। अब हमें औसत आय निकालनी है। तो औसत आय निकालने के लिए हम क्या करेंगे? औसत आय का वही फॉर्मूला जो मैंने पहले बताया था, कुल आय बटे वस्तु की विक्रय की गई इकाइयाँ, इसी के आधार पर हम औसत आय निकालेंगे। इसको दूसरे रूप में हम बता सकते हैं कि इससे इसको हम भाग करते चले जाएंगे तो हमारी औसत आय यहाँ पर निकल आएगी। जैसे एक से बारह को हमने भाग करा तो हमारे बारह यहाँ पर औसत आय आ गई। इसी प्रकार दो से हमने छब्बीस को किया तो यहाँ पर हमारी तेरह औसत आय आ गई।
तीन को तीस से किया तो यहाँ पे हमारी औसत आय दस आ गई। चार को छब्बीस से भाग करा तो यहाँ पे दशमलव में आएगा छः दशमलव पाँच। इसी प्रकार पाँच को अगर हम बाईस से भाग करते हैं तो ये भी हमारा दशमलव दशमलव में आएगा क्योंकि पूर्ण रूप से भाग नहीं हो पाता है, तो ये आएगा चार दशमलव चार। तो आपने देखा कि हमने औसत आय निकाल ली। और ये वाला उदाहरण मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि इसमें जो हमारा भाग हो रहा है यहाँ पे कुछ जो संख्याएं हैं वो दशमलव में आती हैं। इसके बाद हमें सीमांत आय निकालनी है ये वाला। तो ये टर्म निकालने के लिए हम क्या करेंगे, फिर हम सीमांत आय का जो हमारा फॉर्मूला उसको देखेंगे। तो सीमांत आय का जो हमारा फॉर्मूला उसी के आधार पे हम क्या करेंगे, कुल आय, क्योंकि सीमांत आय जब भी निकाली जाती है तो कुल आय में से ही निकाली जाती है। तो बारह में से हम बारह को अगर घटाएंगे तो बारह ही रहेगी सीमांत आय शुरुआत में। उसके बाद हम बारह को छब्बीस से घटाएंगे तो हमारी क्या आएगी, चौदह। देखा आपने बारह, ये छब्बीस को हमने बारह से घटाया तो हमारी औसत जो सीमांत आय है वो चौदह आ गई है। इस प्रकार फिर छब्बीस को हम चालीस से घटाएंगे तो हमारी जो सीमांत आय है वो चार आएगी। और इसको इसके बाद तीस में से अगर छब्बीस को घटाएंगे तो हमारी सीमांत आय माइनस चार आएगी। अब ये माइनस चार क्यों आई, क्योंकि आपने देखा कि यहाँ से ये संख्या घटनी शुरू हो गई है, यहाँ से ऊपर को घट रही थी तो, तो पॉजिटिव में आएगी, और यहाँ ये संख्या बढ़ी और इसके बाद ये यहाँ से घट रही है, नीचे को आ रही है तो माइनस में आएगी। इसके बाद छब्बीस में से हम बाईस को घटाएंगे तो ये वाली संख्या भी हमारी माइनस में आएगी। तो ये वाला जो उदाहरण मैंने आप लोगों को बताया कि इसमें दो चीज़ों का अंतर आया। एक तो आया तुम्हारा दशमलव का, जिसमें बच्चों को दशमलव भाग करने में दिक्कत आती है, इसलिए मैंने उदाहरण दिया। और दूसरा इसमें आया कि ऋणात्मक संख्या, ऋणात्मक कैसे आएगा जब हमारे ये वाली संख्या कुल आय में से ये क्रम बढ़ता हुआ जाता है और उसके बाद फिर आय घटती हुई जाती है, तो ये बाद में माइनस में आएगी। अब इसके बाद हम एक और उदाहरण ले लेते हैं। इस प्रकार का एक उदाहरण ये भी बोर्ड में आता है और इसमें हमें कैलकुलेशन करना है कि कुल वस्तु की कीमत इसमें दी हुई है, इसमें हमें कुल आगम निकालना है और सीमांत आगम निकालना है। तो यहाँ पे वस्तु की कीमत दी हुई है। अब ये कैसे होगा, क्योंकि उत्पादन की इकाई हम यहाँ पे लिख देंगे सारी, हमने उत्पादन की इकाइयाँ यहाँ पे लिख दी और वस्तु की कीमत हमने यहाँ पर लिख दी सारी, सात छः पाँच तीन और दो। अब कुल आगम, कुल आगम का क्या सूत्र है हमारा, कुल आगम का सूत्र है हमारा वस कीमत गुणा गए वस्तु की विक्रय की गई इकाइयाँ। अर्थात हमें कुल आगम निकालने के लिए जो कीमत होगी, कीमत को वस्तु की इकाई से गुणा करना पड़ेगा। इससे हमें गुणा करेंगे, जैसे एक को हमने सात से गुणा कर दिया तो हमारी संख्या क्या आएगी, सात। दो को हम छः से गुणा करेंगे तो हमारी संख्या क्या आएगी, बारह।
ठीक है, ऐसी तीन को पाँच से करेंगे तो हमारी संख्या आएगी पंद्रह। ऐसी चार से तीन को करेंगे बारह, पाँच को करेंगे हम इससे तो क्या आएगी दस। तो आपने देखा कुल आगम हमने इसमें प्राप्त कर लिया है उत्पादन की इकाइयों को वस्तु की कीमत से भाग देकर। अब सीमांत आगम निकालना आसान है। सीमांत आगम किससे निकलता है? कुल आगम से। आ, हम ऊपर से एक क्रम से घटाते चले जाएंगे तो हमें सीमांत आगम प्राप्त होता चले जाएगा। जैसे इसका जो सूत्र था सीमांत आगम का ये पहले से दिया हुआ है, तो इसी के आधार पर हम इसको घटाते चले जाएंगे। तो पहले सात जो संख्या थी सात ही रहेगी, सात से हम फिर बारह को यहाँ से घटाएंगे तो हमारे पास संख्या आ जाएगी पाँच, जैसे ये आई संख्या पाँच। इस प्रकार बारह से हम पंद्रह को घटाएंगे तो हमारे पास संख्या आ जाएगी तीन, जो यहाँ पर आई। इसके बाद फिर बारह से हम पंद्रह से बारह को घटाएंगे, संख्या आ जाएगी माइनस तीन, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि संख्या घटती हुई क्रम पे थी और यहाँ पे ये संख्या बढ़ी और फिर बढ़ने के बाद फिर घट रही है। तो जब संख्या बड़ी संख्या से नीचे की ओर घटने की शुरुआत हो जाती है तो वो संख्या फिर माइनस में आती है, तो ये माइनस में आ गई है। इस प्रकार पंद्रह में से दस को हम घटाएंगे तो संख्या क्या आएगी, बारह सॉरी बारह में से दस को घटाएंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो आएगी माइनस दो। तो आपने देखा कि हमने सीमांत आय यहाँ पर सीमांत आगम आसानी से कुल आगम के माध्यम से इसको यहाँ से ऊपर से क्रम से घटाते हुए प्राप्त करी है। तो यह था एक और उदाहरण। इसके बाद एक ये वाला बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण है। इस प्रकार का उदाहरण बोर्ड परीक्षाओं में भी आता है जिसमें फिल इन the blanks दिए रहते हैं। इसमें आपने देखा कि यहाँ पे हमें सीमांत आगम भी दे रखा है, पूरी टर्म्स इसमें नहीं है। ऐसी कुल आगम है, इसमें भी पूरी टर्म्स नहीं, कुछ कुछ इसमें गैप दे रखा है। और औसत आगम यहाँ पे भी कुछ कुछ गैप है। तो इसे कैसे करना है इसका मैं एक तरीका बताऊंगा। सबसे पहले एक एक लाइन को लेके चले तो आपने देखा होगा कि जब हम आगम निकालते तो ऊपर की हमारी जो लाइन है सबकी संख्या एक समान आती है। तो सीमांत आगम, कुल आगम और औसत आगम की संख्या बराबर होगी। तो पहले में जो संख्या आएगी हमारी यहाँ पर वो आएगी यहाँ पर दस। तो पहले हमने संख्या प्राप्त कर ली, आपने देखा कि हमारी ये संख्या यहाँ पर दस आ गई है। अब इसके बाद हम निकालेंगे यहाँ पर औसत आगम। अब औसत आगम ने आपने देखा कि दस थी हमारे पास, और औसत निकालने के लिए हमें क्या होता है, उत्पादन की इकाइयों को कुल आगम से हम भाग करेंगे तो हमारा औसत निकलेगा। तो दो को अगर हम अठारह से भाग करेंगे, इसको हम दो से अठारह को भाग करेंगे तो हमारे पास कितना आना चाहिए, यहाँ पे संख्या नौ आनी चाहिए। तो हम इसको यहाँ पर देख लेते हैं, हमारी संख्या क्या आएगी, नौ। तो दो से हमने अठारह को भाग करा, हमारी संख्या आ गई नौ।
तो इस प्रकार हमारे को दस भी प्राप्त हो गया और नौ भी प्राप्त हो गया। अब हमें ये वाली संख्या निकालनी है, तो ये संख्या कैसे निकलेगी? आ, सीमांत आगम ये हमेशा निकलती है कुल आगम को जब हम क्या करते हैं, यहाँ से उसको आ, वो करते हैं, क्या बोलते हैं, ऊपर से नीचे घटाते चले जाते हैं। तो अब हम दस में से अठारह को घटाएंगे तो हमें ये वाली संख्या प्राप्त होगी। तो ये संख्या आएगी हमारी आठ। दस में से अठारह, दस से अठारह को घटाया तो संख्या क्या आ गई आठ। तो आपने देखा कि पहले की दो लाइन हमारी पूरी हो गई। अब हम फिर आ जाएंगे कुल आगम में। तो आपने देखा कि यहाँ पे संख्या है छः, औसत छः है। तो औसत इसका मतलब तीन को हम इससे गुणा करेंगे तो यहाँ अठारह होनी चाहिए संख्या, तभी ये छः आया था। तीन को अठारह से भाग करेंगे तो क्या आएगा छः। तो इसका मतलब यहाँ हमारी संख्या अठारह आनी चाहिए। हम इसको देख लेते हैं, तो ये देखा हमारी संख्या अठारह आ गया। तीन को अठारह से भाग करा तो छः आया। अब ये भी हमें प्राप्त हो गया। अब ये शून्य क्यों आया? अठारह में से अठारह को हमने घटाएंगे कुल आगम को तो यह संख्या हमें प्राप्त होगी शून्य। तो तीन हमारी लाइन पूरी क्लियर हो गई है। अब हम आएंगे चौथी लाइन में, इसमें यहाँ भी ब्लैंक है और यहाँ भी ब्लैंक है, और यहाँ पे कुल आगम दे रखा है सोलह सोलह। तो चार को अगर सोलह से हम भाग करेंगे तो औसत आगम हमारी क्या निकलनी चाहिए, चार निकलनी चाहिए। तो यहाँ पे जो संख्या आएगी वो आएगी चार। तो हमारी औसत चार निकल गई। अब यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी सीमांत आगम में, ये हमें ध्यान देना है। यहाँ पे हमारी अठारह थी और यहाँ पे सोलह। मैंने पहले ही बताया था कि जब ऊपर से ये घटते हुए जाता है या फिर बढ़ते हुए आता है, फिर यहाँ से घटना शुरू हो गया, तो ये वाली संख्या को जब इससे घटाएंगे अठारह को सोलह से तो माइनस टू आना चाहिए। तो ये संख्या हमारी माइनस टू यहाँ पर आ गई है सीमांत आगम। तो अब हमारी चार संख्या पूरी निकल गई है। लास्ट हमारी ये बची है कुल आगम हमें यहाँ पे निकालना है। तो कुल आगम कैसे निकलेगा? ये तीन जो आया ये बहुत आसान है। तीन हमारा औसत है, किसका, पाँच से जो संख्या होगी उसका औसत है। तो तीन फाइव यहाँ पे कितना आना चाहिए, पंद्रह, पंद्रह पाँच तिया पंद्रह। तो पाँच को अगर हम पंद्रह से भाग करेंगे तो पाँच को पंद्रह से भाग करेंगे तो तीन यहाँ पे हमारी संख्या आएगी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो यहाँ पे संख्या आ गई हमारी पंद्रह, जैसे आपने देखा। और यहाँ पे जो माइनस एक कैसे आया, सोलह में से फिर हमने पंद्रह को घटाया तो हमारा माइनस एक आ गया। तो आपने देखा कि थोड़ा सा दिमाग लगाकर और एक क्रमबद्ध तरीके से अगर हम इसे करते जाएंगे तो हमारे को सीमांत आगम, औसत आगम और औसत सॉरी सीमांत आगम और कुल आगम और औसत आगम तीनों टर्म्स को हम आसानी से इसमें निकाल सकते हैं।
इसके बाद बोर्ड परीक्षाओं में इस प्रकार का न्यूमेरिकल भी आता है कभी कभी कि जिसमें आपकी सीमांत आगम दी रहती है यहाँ पर, और यहाँ पे आपको औसत आगम और कुल आगम निकालना होता है। तो इसका सबसे आसान तरीका है कि जब सीमांत आय आपके पास दी हुई है तो आपको पता है कि उसी के आधार पे हम क्या निकालेंगे, कुल आय निकालेंगे। औसत कुल आय के बाद निकलेगी। ये वाला हमारा जो कुल आय है वो सीमांत आय के आधार पे निकलेगी और कुल आय निकलेगी उसके आधार पे हमारी औसत आय निकलेगी। अब कैसे इसको किया जाता है अब यहाँ पे देख लेते हैं। तो पहला जो हमारा टर्म आया बीस, बीस सीमांत आय बीस थी तो ये भी हमारी बीस आएगी और औसत भी हमारी बीस आएगी। हम पहले कुल आय को निकाल लेते हैं। अब दूसरी जो कंडीशन है, हम क्या करेंगे, इनको जोड़ेंगे आपस में। जब हम इन दोनों संख्या को जोड़ेंगे तब हमें दूसरी संख्या प्राप्त होगी। तो बीस और सोलह को हमने जोड़ा तो हमारे पास संख्या कितनी आई, छत्तीस आई। ये देखिए छत्तीस संख्या हमारी आ गई। अब हम क्या करेंगे, छत्तीस को शून्य के साथ जोड़ेंगे। छत्तीस प्लस शून्य, छत्तीस प्लस शून्य अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा कितना आना चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे छत्तीस ही आना चाहिए। तो हमारा ये छत्तीस आया दूसरी टर्म। अब छत्तीस को माइनस चार माइनस चार के साथ जोड़ेंगे तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो छत्तीस को अगर हम माइनस चार से जोड़ेंगे तो ये माइनस का चिन्ह लगाए घटेगा। तो छत्तीस को माइनस चार से घटाएंगे तो कितना आना चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए हमारा बत्तीस। तो ये हमारी संख्या आ गई बत्तीस। इसी प्रकार फिर हम यहाँ पे इसको जोड़ेंगे, लेकिन यहाँ पे माइनस चिन्ह लगा हुआ है तो दस माइनस टेन को बत्तीस से करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, बाईस आएगा। तो इस प्रकार हमारी पूरी संख्या यहाँ पर आ गई है कुल आय। आप इसको भी एक बार कैलकुलेट जोड़ के देख सकते हैं कि आपकी सीमांत आय सही निकली है कि नहीं। जैसे बीस और छत्तीस को जोड़ा, सॉरी इससे इसको घटाया तो सोलह आ गया, फिर इससे इसको घटाया शून्य आ गया। तो इस प्रकार आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं कि आपका सीमांत आय सही निकली हुई है कि नहीं। अब औसत आय निकालना बहुत आसान है। औसत आय हमारी कैसे निकलेगी कि उत्पादन की इकाइयों को हम इससे भाग देकर डिवाइड कर देंगे तो हमारे को औसत आय प्राप्त होगी। तो पहला बीस का बीस ही रहेगा पहली संख्या। दूसरी हमारी दो को छत्तीस से हम भाग करेंगे क्या आएगी अठारह, तीन को छत्तीस से करेंगे बारह, चार को बत्तीस से करेंगे आठ और पाँच को बाईस से अगर डिवाइड करेंगे तो हमारी संख्या क्या आएगी चार दशमलव चार। तो इस प्रकार आपने देखा, मैंने आपको पांच उदाहरण यहाँ पर बताए जो बोर्ड परीक्षाओं में विभिन्न प्रकार से सीमांत आगम, औसत आगम और कुल आगम से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इन मेरे को आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आपने सीखा कि कैसे हम औसत आय या सीमांत आय या कुल आय को आसानी से गणना कर सकते हैं।